हाथरस में बाबा के सत्संग में जिस तरीके की घटना हुई उसको लेकर योगी सरकार सख्त है और 24 घंटे के अंदर ही न्यायिक जांच आयोग का गठन भी किया गया है। तमाम तथ्यों की पड़ताल की जाएगी, दो महीने के अंदर अपनी रिपोर्ट सौंपनी होगी। UTTAR Pradesh सरकार में मंत्री हैं Danish Azad Ansari, CM Yogi वहां पर पहुंचे, UTTAR Pradesh सरकार के तमाम मंत्री भी पहुंचे। अब क्या लगता है आपको किस तरीके की कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि एक बड़ा हादसा हुआ और ये कहा गया कि बाबा की अकूत संपत्ति एक पूरा साम्राज्य चलाता है वो।
देखिए, जो हाथरस की घटना हुई, इस घटना का संज्ञान मुख्यमंत्री जी ने स्वयं लिया और जो भी ज़रूरी एक्शन लेना चाहिए माननीय मुख्यमंत्री जी स्वयं इसकी मोनिटरिंग कर रहे हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी हाथरस भी गए, वहाँ अस्पताल भी गए, उन्होंने जो घायल हुए उनसे भी मुलाकात की, घटनास्थल भी गए। तो बहुत कीन ऑब्जर्वेशन की कीन मोनिटरिंग माननीय मुख्यमंत्री जी के दिशा निर्देशन में हो रहा है। कई कमेटियाँ भी बनाई गई हैं अलग अलग जो इस घटना की पूरी जांच करेंगी और जो भी नेसेसरी एक्शन लेना चाहिए माननीय मुख्यमंत्री जी के दिशा निर्देशन में वो एक्शन प्रशासनिक टीम लेगी।
अच्छा, विपक्ष जिस तरीके से वहां पर पहुंच रहा है, Congress के प्रदेश अध्यक्ष अजय राय पहुंचे और उन्होंने कहा कि ये सब सरकार के संरक्षण में हुआ, मतलब ऐसे मौके पर भी आपको लगता है जो विपक्ष है वो राजनीति स्टंट करने का प्रयास कर रहा है?
देखिए, विपक्ष अगर वहाँ जा रहा है तो उसको संवेदना के भाव से जाना चाहिए, इसमें राजनीतिक भाव से नहीं जाना चाहिए। राजनीतिक भाव से वहाँ जाना उचित नहीं है। माननीय मुख्यमंत्री जी जब उन्होंने स्वयं इसका संज्ञान लिया, मुख्यमंत्री जी स्वयं घटनास्थल पर गए, उन्होंने अधिकारियों और मंत्रियों की टीम बनाई, जो भी उचित और तुरंत जो कार्रवाई होनी चाहिए प्रभावशाली, वो माननीय मुख्यमंत्री जी के दिशा निर्देशन में हुआ है। तो इस बात से साफ स्पष्ट है कि मुख्यमंत्री जी इस प्रकरण को लेकर गंभीर हैं, संजीदा हैं और जो भी ज़रूरी कार्रवाई होनी चाहिए मुख्यमंत्री जी के दिशा निर्देशन में होगा।
उपचुनाव को लेकर आज भारतीय जनता पार्टी के तमाम मंत्री ग्राउंड लेवल पर उतर चुके हैं, चाहे नितिन अग्रवाल हों, सुरेश खन्ना हो, सीसा मऊ जा रहे हैं, जिन मंत्रियों को भी जो जिम्मेदारी दी गई है, इन दस सीटों पर आप कैसे देखते हैं? आपको लगता है कि आपकी प्रतिष्ठा भी है और चुनौती भी है विपक्ष के सामने?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी जनता के बीच में रह के जनता के विकास से जुड़े मुद्दों के लिए काम करने वाली पार्टी है। UTTAR Pradesh की हमारी योगी सरकार बीते सात सालों में उसने प्रदेश के विकास को सुनिश्चित करने के लिए बहुत सारे प्रभावशाली कदम उठाए हैं। प्रदेश की जनता को हमारी योगी सरकार, मोदी सरकार पर भरोसा है। जो उपचुनाव है उस उपचुनाव में हम लड़ेंगे बहुत मजबूती से और जीत हासिल करके प्रदेश के विकास को और उन विधानसभाओं के विकास को सुनिश्चित करने का काम हमारी योगी सरकार और मोदी सरकार करेगी।
बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। UTTAR Pradesh सरकार में मंत्री Danish Azad Ansari हमारे साथ मौजूद थे। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट ब्रिजेश के साथ संदीप खेर, Bharat Samachar.